नमस्कार दोस्तों, Multibaggers Point यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों संडे का दिन है, साढ़े नौ बज चुके हैं, तो आपके लिए ये वाला वीडियो मैं लेकर आ चुका हूँ। कहना चाहूँगा दोस्तों, किसी भी प्रकार की कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, मैं SEBI registered एक्सपर्ट नहीं हूँ। आप किसी भी स्टॉक में ट्रेडिंग, इन्वेस्टमेंट वगैरह करते हैं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह अवश्य लीजिएगा। तो जो सबसे पहला स्टॉक है दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले ये वाला जो वीडियो है मैंने कल पब्लिश किया हुआ है, अभी तक आपने नहीं देखा है तो अवश्य देख लीजिएगा। अभी हम देखने वाले दोस्तों टेक्निकल चार्ट। ऑब्वियसली दोस्तों मैं टेक्निकल चार्ट को काफ़ी ज़्यादा फोकस करता हूँ और उसको ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता हूँ और उसने मुझे दोस्तों लाभ भी दिया हुआ है, शायद आपको भी दिया होगा, इसीलिए दोस्तों मैं काफ़ी बड़ा फॉलोअर हूँ। टेक्निकल चार्ट ही देखता हूँ ज़्यादातर, फंडामेंटल्स कभी-कभी देखता हूँ। जो सबसे पहला स्टॉक है दोस्तों, शेयर का नाम है इप्का लेबोरेटरीज। फंडामेंटल्स नहीं डिस्कस करेंगे, आप देखेंगे दोस्तों तो इसका जो प्राइस है थर्टीन हंड्रेड के अराउंड है। काफ़ी अच्छा स्टॉक है दोस्तों, आप देखेंगे तो अपने फिफ्टी टू वीक हाई के जोन के आसपास ही ट्रेड कर रहा है और निचले स्तरों से दोस्तों ये दो गुना के आसपास बढ़ चुका है। इप्का लैब्स की बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर मैंने हमारे स्टूडेंट के साथ में ये पर्टिकुलर स्टॉक डिस्कस किया था। जब इस पर्टिकुलर स्टॉक ने एक inverted head and shoulder pattern बना रहा था तब दोस्तों ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट आया था। उसके बाद में दोस्तों एक inverted head and shoulder pattern का भी ब्रेकआउट आया। स्टॉक ने सभी के सभी जो टेक्निकल एनालिसिस के अकॉर्डिंग, प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग जो भी टारगेट बनते हैं वो अचीव किए और उसके बाद में दो इसका जो ऑल टाइम हाई जोन था यहाँ पर पर्टिकुलरली ये जो लेवल है थर्टीन हंड्रेड के अराउंड है। इस लेवल को दोस्तों स्टॉक ने अभी हाल फिलहाल में ही पिछले हफ्ते में ही सक्सेसफुली क्रॉस किया है, उसके ऊपर क्लोजिंग भी दिया है। स्टॉक ने ऑलरेडी एक बार अटेम्प्ट किया था लेकिन वो नाकामयाब रहा, ब्रेकआउट हुआ है। नीचे में दोस्तों वॉल्यूम के साथ में ब्रेकआउट आया है इप्का लैब्स में। साथ में दोस्तों यहाँ पर जो मूविंग एवरेज है उसका भी गोल्डन क्रॉसओवर होने को ही है। इसका जो लोअर लेवल है सिक्स फिफ्टी का अराउंड है, तो आसानी से यहाँ पर और आप सिक्स फिफ्टी या फिर सिक्स हंड्रेड के लेवल को जोड़ सकते हैं। तो इसका जो अगला वाला पोटेंशियल रेजिस्टेंस जोन है वो अठारह सौ, एटीन हंड्रेड टू टू थाउजेंड रुपीज़ तक बनता है। तो इप्का लैब्स दोस्तों टेक्निकली काफ़ी ज़्यादा मजबूत अभी ये जो स्टॉक है लग रहा है। दूसरा स्टॉक है दोस्तों, शेयर का नाम है आसाही ग्लास इंडिया। सिक्स हंड्रेड के अराउंड इसका प्राइस है। अगर आप देखेंगे तो ये स्टॉक अपने फिफ्टी टू वीक हाई जोन से थोड़ा बहुत नीचे में गिरा हुआ है, लेकिन हाँ निचले स्तरों से अच्छा बढ़ा भी हुआ है। आसाही इंडिया ग्लास दोस्तों जब जुलाई वाले महीने में आप देखेंगे तो यहाँ पर इसका जो प्राइस था फाइव थर्टी फोर रुपीज़ आपके सामने रखा गया था। बाय the way दोस्तों ये हमारा telegram चैनल है, अभी तक ज्वाइन नहीं किया है अवश्य कर लीजिए, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। काफ़ी अच्छे जो चार्ट स्ट्रक्चर मुझे लगते हैं educational पर्पज़ के लिए वहाँ पर आपको मिल जाएंगे, अवश्य ज्वाइन करना चाहिए, बिल्कुल मुफ्त में ही है। आसाही इंडिया ग्लास दोस्तों बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट यहाँ पर ट्रायंगल पैटर्न बोल दीजिए आप, वेज पैटर्न बोल दीजिए, ब्रेकआउट के कगार पर है स्टॉक। स्टॉक ने अभी हाल फिलहाल में फिफ्टी मूविंग एवरेज के ऊपर आ, Support लेने के बाद में थोड़ा बहुत उछाल दिखाया हुआ है, जो कि अच्छा लगा मुझे। नीचे में दो सौ का मूविंग एवरेज भी है, नीचे में वॉल्यूम भी आप देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा और बड़ा वॉल्यूम हमको नज़र आ रहा है। दो हज़ार तेईस में दोस्तों सबसे पहले 2014 में ही, 2024 में ही दोस्तों दो बार आप देखिए, दो बार अच्छे वॉल्यूम के साथ में स्टॉक जो है वो दिख रहा है। तो ये स्टॉक आप अपने रडार पर रखिए। स्टॉक क्लोजिंग होता 600 के ऊपर तो दोस्तों अच्छा हो जाता, लेकिन समहाउ हो नहीं पाया है। तो आप जो है 600 के ऊपर का क्लोजिंग होने का वेट कर सकते हैं। बाकी दोस्तों ये इसके पोटेंशियल रिवर्सल जोन है और नीचे में 50 मूविंग एवरेज के नीचे अगर ये चार्ट स्ट्रक्चर क्लोज हो जाता है तो इसका चार्ट स्ट्रक्चर खराब हो जाएगा। अगला स्टॉक है दोस्तों, शेयर का नाम है IGL Indraprastha gas limited. Multiple time दोस्तों आपके सामने रखा है ये स्टॉक भी। 460 के अराउंड इसका प्राइस है और 500 के आसपास इसने अपना हाई लगाया हुआ है, तो थोड़ा बहुत नीचे पिटाई भी हुआ है। और अभी दोस्तों आपको ऐसे ही स्टॉक्स देखेंगे क्योंकि बाजार में जो बीच में गिरावट आई थी, भारी भरकम दोस्तों गिरावट हुई थी, जिसके चलते आप देखिए अच्छे बढ़ते हुए स्टॉक्स में गिरावट आई और अभी दोस्तों फिर से रिवाइवल दिख रहा है, जिसके चलते आपको मोस्टली स्टॉक्स में वेज पैटर्न ही देखने को मिलेगा। ऐसी जानकारी दोस्तों आपको ज़्यादातर कहीं पर भी नहीं मिलती है। हमारा चैनल है, आपको दोस्तों मुफ्त में ऐसी जानकारी देता है, तो वीडियो को लाइक अवश्य कीजिए। काफ़ी मेहनत वगैरह लगती है ऐसे स्टॉक्स ढूंढने में, ऐसे videos बनाने के लिए। आईजीएल की बात करते हैं तो पिछले ही सप्ताह में दोस्तों अच्छी बुलिश कैंडल बनी है, साथ ही में दोस्तों दोनों के दोनों मूविंग एवरेज को काटा हुआ है। नीचे में सपोर्ट लाइन मजबूत दिख रही है, स्टॉक ने मल्टीपल टाइम्स टच पॉइंट दिया है। यहाँ पर दोस्तों रेजिस्टेंस लाइन भी आप देख सकते हैं, मल्टीपल टाइम दोस्तों स्टॉक ने वहाँ पर भी टच पॉइंट दिया है। तो समहाउ दोस्तों ये वाला जोन अगर टूटता है फोर सेवेंटी, फोर एटी रुपीज़ के ऊपर ये स्टॉक निकलता है तो इसका पोटेंशियल रिवर्सल जोन आपके सामने है। हालांकि दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर भी एक मैं लाइन खींचता हूँ तो उसका भी ब्रेकआउट मुझे नजर आ रहा है, नीचे में वॉल्यूम तो आप देख ही सकते हैं। तो आईजीएल भी अपने रडार पर आप रख सकते हैं अगले कुछ दिनों के लिए, अगले कुछ सप्ताहों के लिए। अगला जो स्टॉक है दोस्तों जुबिलेंट फार्मोवा, काफ़ी दोस्तों पॉपुलर स्टॉक रहा हुआ है। फंडामेंटल्स आपको कहीं से भी अच्छे नहीं लगेंगे, लेकिन यही तो बात है, इसीलिए दोस्तों मैं ज़्यादातर टेक्निकल चार्ट को ही फॉलो करता हूं। आप देखिए दोस्तों फंडामेंटल्स कितने ख़राब हैं, बावजूद दोस्तों ये जो स्टॉक है निचले स्तरों से, जी हाँ दोस्तों निचले स्तरों से ऑलमोस्ट दो गुना से ज़्यादा का रिटर्न दे ही चुका है। तो यही दोस्तों अगर आप फंडामेंटल्स की पिपोड़ी बता बजाते रहेंगे तो मेरे हिसाब से दोस्तों स्टॉक मार्केट में अर्निंग आप करोगे, नो डाउट अर्निंग तो हो ही जाएगी कहीं से भी, लेकिन दोस्तों जो मोमेंटम होता है शॉर्ट टर्म में दोस्तों लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म में दोस्तों लॉन्ग जो गेन होता है वो शायद आपको नहीं मिल पाएगा। बड़ा जो गेन है अगर आप टेक्निकल एनालिसिस को फॉलो करेंगे तो वो शॉर्ट टर्म में भी आपको मिल सकता है। बाकी दोस्तों आईजीएल की बात करते हैं, माफ़ी चाहूँगा जुबिलेंट फार्मोवा की बात करते हैं तो अगस्त वाले महीने में दोस्तों 450 के अराउंड ये जो स्टॉक है ट्रेड कर रहा था। आपके सामने दोस्तों चार्ट स्ट्रक्चर मैंने inverted head and shoulder pattern वहाँ पर देखा था और उसके बाद में दोस्तों आप देखिए यहाँ पर चार्ट स्ट्रक्चर शेयर किया था, उसके बाद में अभी जो स्टॉक है ऑलमोस्ट 650 के अराउंड आपको ट्रेड करता हुआ नजर आ जाएगा। तो वहाँ से भी दोस्तों काफ़ी अच्छी बढ़त इसने दिखाई हुई है। यहाँ पर दोस्तों ये वाला पैटर्न तो सक्सेसफुल हुआ ही, अभी दोस्तों फिर से ये जो स्टॉक है फ्लैग पैटर्न बना चुका है और फ्लैग पैटर्न का दोस्तों ब्रेकआउट भी आ चुका है। 600 के ऊपर क्लोज होना अच्छी बात है। 200 की मूविंग एवरेज को भी काटा है। नीचे में दोस्तों ये वाला जो जोन है क्रिटिकल जोन है, उसके नीचे क्लोज नहीं होना चाहिए, वो शायद लेवल होगा 580।
सिक्स हंड्रेड आप देख लीजिएगा दोस्तों। चलिए फाइव फिफ्टी का जोन है, नीचे में वॉल्यूम भी अच्छा है और ये इसके पोटेंशियल रिवर्सल जोन है। दोस्तों काफ़ी अच्छा चार्ट स्ट्रक्चर है, अच्छी गिरावट के बाद में दोस्तों स्टॉक पैटर्न बना रहा है और पैटर्न के टारगेट भी अचीव कर रहा है, तो इससे अच्छी बात और क्या ही हो जाएगी। और ऐसे ही दोस्तों पैटर्न वगैरह आपको रिस्क मैनेज करना है, साइकोलॉजिकल जो देखते हैं वो आपको मैंने सिखाया हुआ है हमारे कोर्स में, तो अवश्य आप ज्वाइन कर सकते हैं swing trading का कोर्स, क्योंकि बहुत बड़ा रोल प्ले करता है हमारा साइकोलॉजी। अच्छे स्टॉक्स अच्छे समय पर आप बाई भी कर लेंगे, लेकिन दोस्तों आप जो है उसको होल्ड नहीं कर पाएंगे। छोटे से प्रॉफिट के साथ में अगर आप एग्जिट कर लेते हो तो कहीं ना कहीं दोस्तों साइकोलॉजी का प्रॉब्लम है, तो वो भी दोस्तों इश्यू मैंने हैंडल किया हुआ है हमारे कोर्स में। तो swing trading का कोर्स आप अवश्य ज्वाइन कर सकते हैं। हालांकि दोस्तों उसका जो मैं है लिंक वगैरह है जो ऑलरेडी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है। बाकी दोस्तों ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारी टीम को telegram पर कांटेक्ट भी कर सकते हैं। अगला स्टॉक है दोस्तों सेम ग्रुप का स्टॉक है जुबिलेंट। अभी फार्मोवा देखा, अभी उसका बाद में दोस्तों जुबिलेंट इंग्रेविया है। इसके फंडामेंटल्स थोड़े से ठीक ठाक हैं। चार्ट स्ट्रक्चर इसका देखेंगे 500 के आसपास ये स्टॉक भी ट्रेड कर रहा है। और आप देखिए दोस्तों स्टॉक ये भी यहाँ पर भी ट्रायंगल पैटर्न आप कह लीजिए या फिर वेज पैटर्न आप कह सकते हैं। अच्छी बात क्या है दोस्तों, स्टॉक ने Support लाइन को अभी तक तोड़ा नहीं है, 2023 से चलती आ रही है। बीच में दोस्तों वॉल्यूम अच्छा दिखा था और उसके बाद में दोस्तों फिर से अभी पिछले सप्ताह में वॉल्यूम अच्छा जनरेट हुआ है। स्टॉक ने अभी हाल फिलहाल में ही 50 मूविंग एवरेज को टच पॉइंट देकर स्टॉक ने ऊपर बढ़ने की शुरुआत की हुई है। तो ऑब्वियसली दोस्तों ये ट्रायंगल पैटर्न या फिर वेज पैटर्न ऊपर की जो रेजिस्टेंस लाइन है टूटती है तो स्टॉक अच्छी बढ़त दिखा सकता है। आ, इसका जो लेवल है फाइव हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर क्लोज होना आवश्यक है। उसके बाद में दोस्तों आप इसमें बुलिश बन सकते हैं। अगेन कहूँगा दोस्तों किसी भी प्रकार की कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, केवल और केवल educational information पर्पज़ के लिए ये वीडियो मैं आपके लिए बना रहा हूँ। और ऑब्वियसली ये जो फोर फिफ्टी का जोन है फोर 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 का, उसके नीचे स्टॉक अगर क्लोज होता है तो इसका चार्ट स्ट्रक्चर खराब हो जाएगा और इसके पोटेंशियल रिवर्सल जोन आपके सामने रखे हैं। बढ़ते हैं दोस्तों अगली स्लाइड की तरफ। और दोस्तों अभी मैंने आपको जो समझा है swing trading का कोर्स आप ज्वाइन कर सकते हैं, तो अभी अच्छा ऑफर भी चल रहा है, ट्वेंटी परसेंटेज ऑफ है, तो ये वाला जो कूपन कोड है आप यूज़ कीजिएगा। इसके अलावा क्या क्या आपको सीखने को मिलेगा यहाँ पर छोटी सी मैंने इन्फॉर्मेशन डाली हुई है। बढ़ते हैं दोस्तों अगले स्टॉक की तरफ। और अगला जो स्टॉक है हमारा शेयर का नाम है C U B city union bank. One fifty eight rupees का प्राइस है और अगर आप देखेंगे इसका fifty two week high one sixty eight rupees के आसपास का जोन है। और ये स्टॉक के फंडामेंटल्स आपको अच्छे नज़र आने वाले हैं, लेकिन टेक्निकल चार्ट स्ट्रक्चर उससे भी ज़्यादा अच्छा है। सी यू बी की बात करते तो दोस्तों अभी हाल फिलहाल में ही आपके सामने भी शायद मैंने रखा हुआ है इस स्टॉक को, और यहाँ पर भी दोस्तों सेम वेज पैटर्न का ब्रेकआउट आपको नज़र आ जाएगा। और वहीं पर दोस्तों स्टॉक ने फिफ्टी मूविंग एवरेज को टच पॉइंट दिया है और उसके बाद में बढ़त दिखाई है। साथ ही में दोस्तों दो सौ की मूविंग एवरेज को भी काटा है, नीचे में वॉल्यूम जबरदस्त है। और साथ ही में दोस्तों वन फिफ्टी रुपीज़ के ऊपर क्लोजिंग भी एक अच्छी बात है, एक साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस बैरियर को तोड़ा है और उसके ऊपर क्लोजिंग भी हुआ है वॉल्यूम के साथ में, तो अच्छी बात है। कहीं ना कहीं दोस्तों ये जो स्टॉक है इसका अगला रेजिस्टेंस ये वाला हो सकता है, लेकिन जिस हिसाब से बढ़त दिखी है ये वाला जोन आसानी से टूट सकता है और उसके बाद में अगला रेजिस्टेंस 200 के अराउंड है। और नीचे में दोस्तों अगर बात करते तो वन फिफ्टी रुपीज़ के नीचे क्लोज नहीं होना चाहिए। इसके बाद में जो हमारा अगला स्टॉक है, शेयर का नाम है कोप्रैन, कोप्रैन लिमिटेड, टू एटी रुपीज़ के आसपास का प्राइस है, टू नाइन्टी टू रुपीज़ का इसका फिफ्टी टू वीक हाई है। तो ये स्टॉक भी fifty two week high zone के आसपास ट्रेड कर रहा है। अगर अब आप सोचेंगे दोस्तों कि फंडामेंटल्स मैं देखता हूँ उसके बाद ही मैं, मैं किसी भी स्टॉक में एंट्री लूँगा, तो यहाँ पर भी दोस्तों ये वाला स्टॉक आपको निराश करेगा, क्योंकि आप देखिए आर ओ सी बहुत ही ज़्यादा कम है, R O E return on equity उससे भी कम है। साथ में दोस्तों PEG ratio, PEG ratio generally हम जो एक्सपेक्ट करते हैं वन के नीचे होना चाहिए, बिलो वन होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर तो सिक्स है। तो ये जो स्टॉक है काफ़ी ज़्यादा महंगा है अगर इसके ग्रोथ के अनुसार हम देखते हैं तो। तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये स्टॉक आपको कहीं से भी अच्छा नहीं लगेगा। लेकिन दोस्तों आप देखिए अगर आप फंडामेंटल्स देखते रह जाएंगे तो इतनी बड़ी और अच्छी रैली आप मिस कर जाएंगे, क्योंकि वन ट्वेंटी रुपीज़ का लो है। समहाउ दोस्तों स्टॉक ने आपको, आपने स्टॉक को टू हंड्रेड पर भी पकड़ा है, वहाँ से भी दोस्तों टू नाइन्टी टू का इसने हाई लगाया है। तो आप समझ सकते हैं कि स्टॉक ने फोर्टी टू फिफ्टी परसेंटेज का गेन छः सात महीनों में ही दे दिया होगा। तो यही दोस्तों खास बात होती है टेक्निकल एनालिसिस की। और आप देखेंगे कोप्रैन की बात करते हैं तो ये जो स्टॉक है वन नाइन्टी के अराउंड मैंने हमारे स्टूडेंट के साथ में डिस्कस किया था इसको, और उसके बाद में दोस्तों आप देखिए स्टॉक ने कितनी ब्यूटीफुल और अच्छी रैली दिखाई हुई है। और उसके बाद भी दोस्तों आप देखिए बहुत ही बड़ा सा एक कप पैटर्न बना है। स्टॉक यहाँ पर एक छोटी सी रेंज में गुजर रहा था, स्टॉक ने उसको तोड़ा है। नीचे में वॉल्यूम बेशक थोड़ा बहुत कम है, लेकिन हाँ एक बार ये थ्री हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर क्लोज होता है तो वॉल्यूम बढ़ने की गुंजाइश है। तो ये स्टॉक भी आप अपनी रडार पर रखिए। इसका जो लोअर जोन है आप देखिए नाइन्टी सिक्स रुपीज़ मतलब कि हंड्रेड रुपीज़, और ये है टू सेवेंटी फोर रुपीज़। तो आसानी से दोस्तों वन सेवेंटी फोर रुपीज़ यहाँ पर अगर आप ऐड करते हैं तो इसका जो अगला पोटेंशियल रिवर्सल जोन है कितना बैठेगा, फोर हंड्रेड के अराउंड बैठेगा। मैं ऐसे ही आपको बता रहा हूँ, आप कैलकुलेट खुद से कर लीजिएगा। और ऑब्वियसली दोस्तों जो ऑल, पास्ट में जो जोन है थ्री थ्री फोर्टीन और उसके बाद में थ्री सेवेंटी, ये भी एक इसके पोटेंशियल रिवर्सल जोन हो सकते हैं। और ये जो स्टॉक है टू फिफ्टी रुपीज़ के नीचे क्लोज नहीं होना चाहिए। बाकी दोस्तों नीचे में दोनों के दोनों मूविंग एवरेजेस तो आप देख ही सकते हैं। इसके बाद में जो अगला स्टॉक है दोस्तों, शेयर का नाम है आर पावर। काफ़ी दोस्तों पॉपुलर स्टॉक रहा हुआ है और ये जो स्टॉक है हमने आपके सामने रखा था इसके भी पहले, शायद इसका स्क्रीनशॉट अगर मुझे मिलेगा तो मैं रख दूंगा, बाकी दोस्तों मैं केयर नहीं करता हूं। हाँ ये जो स्टॉक है आप देखिए फंडामेंटल इसके भी बहुत ज़्यादा गड़बड़ है, तभी तो दोस्तों तीन सौ साठ वाला स्टॉक दस रुपये ग्यारह रुपये पर ट्रेड करता है। ये स्टॉक तो एक रुपये पर भी ट्रेड हुआ है, ठीक है, ये स्टॉक तो एक रुपये पर भी ट्रेड हुआ है, लेकिन उस समय पर दोस्तों फंडामेंटल्स भी ख़राब थे, टेक्निकल चार्ट स्ट्रक्चर भी ख़राब था।
उसके बाद में दोस्तों आर पावर कहीं ना कहीं रिवाइवल देता है। आप देखिए दोस्तों 331 का इसने हाई लगाया है, इसका ऑल टाइम हाई, और ये मंथली टाइम फ्रेम का चार्ट है। और आप देखेंगे 2019 से ही कुछ इसमें बड़ा होने की शुरुआत हुई थी, लेकिन उसके बाद में कोविड आया, स्टॉक फिर से गिरावट दिखाता है और 2021 से दोस्तों ये जो स्टॉक है लगातार ऊपर ही ऊपर बढ़ता जा रहा है। बीच में दोस्तों कहीं ना कहीं मैंने जुलाई वाले महीने में इसको डिस्कस किया था, उस समय पर प्राइस क्या था मुझे भी याद नहीं है, दस रुपये के अराउंड होगा। आप देखेंगे तो ये पैटर्न वगैरह मैंने उसी समय पर ड्रॉ किया हुआ है और उसके बाद में भी लगातार वॉल्यूम ग्रोथ हमें दिखता ही जा रहा है। और अभी ये जो स्टॉक है थर्टी टू रुपीज़ के आसपास आ चुका है, मतलब कि चलिए मान लीजिए पच्चीस रुपये बीस रुपये वाला स्टॉक भी थर्टी टू हो जाता है, तो फिफ्टी परसेंटेज का गेन तो आपको ऐसे ही मिल चुका है कुछ ही सालों में, कुछ ही सालों भी नहीं, कुछ ही महीनों में। तो इससे अच्छी बात और क्या ही हो जाएगी। लेकिन दिक्कत क्या होती है, लोग क्या करते हैं कि उनका जितना भी कैपिटल होता है एक ही स्टॉक्स में वो डाल देते हैं। फिर उसके बाद में क्या होता है, कहीं ना कहीं दोस्तों हर बार तो आप सही नहीं होंगे, गिरावट होगी, और गिरावट अगर होती है तो आपका जो भी आपने पैसा डाला हुआ है, लोग क्या करते हैं लाख रुपए का, फॉर एग्जांपल लाख रुपए का उनका पोर्टफोलियो है, तो तो दोस्तों रिस्क मैनेजमेंट पर आपको मैं थोड़ा बहुत समझाना चाहूँगा। जैसे कि दोस्तों हम सब जानते हैं कि ये पेनी स्टॉक है और निचले स्तर से दस रुपये से ये जो स्टॉक है तीस रुपये तक ये बढ़ चुका है, मतलब कि ये जो स्टॉक है तीन गुना हुआ है। अभी लोग क्या करते हैं दोस्तों रिस्क मैनेजमेंट के नाम पर, अभी मान लीजिए उनका पोर्टफोलियो लाख रुपए का है, तो इस लाख रुपए को दोस्तों एक ही स्टॉक्स में, जैसे कि दोस्तों आर पावर में ही वो डाल देते हैं। अभी यहाँ पर दोस्तों दो सिनारियो है, आर पावर या तो बढ़ेगा या तो घटेगा। अभी दोस्तों बढ़ता है तो अच्छी बात है, लेकिन दोस्तों ज़्यादातर सिनारियो में ऐसे पेनी स्टॉक्स गिरते ही गिरते हैं। और ऐसे माहौल में दोस्तों आपने जो लाख रुपए डाल दिए हैं, मान लीजिए दोस्तों वहाँ से नब्बे परसेंटेज का करेक्शन आ जाता है, क्योंकि पेनी स्टॉक्स है बहुत तेज गिरते हैं, तो ये जो आपका लाख रुपए इन्वेस्टमेंट किया हुआ था आपने, सीधा बच जाता है दोस्तों दस हज़ार रुपये। अभी दोस्तों यहाँ पर गलती क्या होती है, हमें दोस्तों रिस्क मैनेजमेंट ही पता नहीं है। हमें कभी भी अपने पोर्टफोलियो का तीन परसेंटेज से ज़्यादा किसी को किसी भी पर्टिकुलर एनी स्टॉक में मतलब कि इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए, एलोकेट उसको नहीं करना है तीन परसेंटेज से ज़्यादा। तो अभी मान लीजिए मेरा पोर्टफोलियो लाख रुपए का हो सकता है, तो मैं जो है आर पावर के केवल और केवल तीन थाउजेंड रुपीज़ तक के ही शेयर खरीदूंगा, उससे ज़्यादा एक रुपये का भी शेयर उसमें इन्वेस्टमेंट नहीं करूंगा। अभी क्या होता है कि तीन हज़ार रुपये मान लीजिए आर पावर फिर से दोस्तों अस्सी पैसे नब्बे पैसे पर आ जाता है, मतलब कि नाइन्टी परसेंटेज का लॉस हो भी जाता है, तो मेरे ओवरऑल पोर्टफोलियो पर उतना बड़ा डेंट नहीं पड़ेगा। तो यही दोस्तों मैं आपको समझाना चाह रहा था। बाकी दोस्तों करने वाले तो करेंगे ही, क्योंकि उनको गेट रिच और अर्ली रिच होना है, तो उस हिसाब से तो दोस्तों आप किसी भी स्टॉक्स में लॉटरी जैसा ही हो गया। तो हाँ, इस वाले अगर आर पावर को आप देखना चाहते हैं तो तीन परसेंटेज एलोकेशन करके आप भूल भी सकते हैं।
अगर आपकी किस्मत अच्छी हुई तो ये जो तीन हज़ार रुपये आपने डाले हुए हैं, फॉर एग्जांपल ही बात कर रहा हूँ, तो यहाँ से दोस्तों दो तीन गुना हो जा हो सकता है, क्योंकि पास्ट में हुआ है, अभी पिछले दो तीन महीनों में ही ये जो स्टॉक है अच्छी बढ़त इसने दिखाई हुई है। तो ये तीन हज़ार रुपये आपने डाले हुए हैं तो यहाँ से दस हज़ार भी हो सकते हैं। तो उस सिनेरियो में रिस्क आपका मैनेज भी हो जाएगा और आपका पोर्टफोलियो भी अच्छा लगेगा, साथ ही में रिटर्न भी आपको मिलेगा और वो भी कम समय में, और ज़्यादा साइकोलॉजिकल प्रेशर भी नहीं बनेगा, रिस्क वगैरह आपका यहाँ पर मिटिगेट हो जाता है। खैर दोस्तों ज़्यादा चर्चा हो गई इसके ऊपर। यहाँ पर दोस्तों आर पावर थोड़ा बहुत मैंने वीकली टाइम फ्रेम पर आपको समझाने के लिए लिया है। यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ था दस रुपये और उसके बाद में आपके सामने रखा था उस समय पर भी मैंने, और स्टॉक ने थर्टी टू रुपीज़ तक का गेन दिखाया हुआ है। फिर से दोस्तों आप देखेंगे तो ये जो स्टॉक है दो हज़ार उन्नीस का जो हाई था उसके ऊपर स्टॉक निकल चुका है, ब्रेकआउट हुआ है वॉल्यूम के साथ में। हाँ, थोड़ा बहुत वॉल्यूम अभी कम हो रहा है, लेकिन ब्रेकआउट के बाद में जनरली वॉल्यूम बढ़ता है, तो ये स्टॉक भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं। स्टॉप लॉस दोस्तों आप इसमें ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के नीचे देख सकते हैं, ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के नीचे क्लोज होता है तो इसका चार्ट स्ट्रक्चर खराब हो जाएगा। और वहीं पर दोस्तों ऊपर तो खुला नीला आसमान है, तो उसके बारे में क्या ही समझाऊं, जो मैंने आपको अभी समझाया, एग्जाम्पल दिया कि आप खरीद कर भूल सकते हैं, तो वो भी एक स्ट्रेटेजी के साथ में आप चल सकते हैं। लेकिन कहूँगा दोस्तों अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की सलाह अवश्य लीजिएगा, उसके बाद में ही कोई भी इन्वेस्टमेंट ट्रेड वगैरह कीजिएगा। आज की इस वीडियो का अंतिम स्टॉक है दोस्तों, शेयर का नाम है लेटेंट व्यू टेक्नोलॉजीज। जी हाँ दोस्तों, फंडामेंटली ये स्टॉक आपको अच्छा लगने वाला है और ये स्टॉक भी आप देखेंगे 52 वीक हाई जोन में ही ट्रेड कर रहा है। 560 वाला स्टॉक अभी 550 पर अवेलेबल है। निचले स्तरों से ये भी ऑलमोस्ट 2x हो चुका है, 2x नहीं थोड़ा बहुत कम। ये पर्टिकुलर स्टॉक फरवरी वाले महीने में आपके सामने रखा गया था जब इसका प्राइस था 500 के अराउंड। और उसके पहले दोस्तों आप देखेंगे ये हमारा telegram चैनल अवश्य ज्वाइन कर लीजिएगा। 428 से दोस्तों इस स्टॉक को हम ट्रैक करते आ रहे हैं, तो कितनी अच्छी बात है, स्टॉक चल रहा है हमारे मुताबिक, हमारे जो एक्सपेक्टेशन है उसको मीट भी कर रहा है। यहाँ पर दोस्तों वही आप देखिए दोस्तों, राउंडिंग बॉटम या फिर मल्टी टॉप पैटर्न का ब्रेकआउट, स्टॉक चलता है फिर गिरता है, वापस से चलता है। पास्ट वाला जो रेजिस्टेंस है परेशान करता है यहाँ पर, लेकिन दोस्तों दूसरी बार स्टॉक ने सक्सेसफुली इसको क्रॉस किया, फाइव हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर क्लोज हुआ, अच्छी बात है। इसका अगला रेजिस्टेंस जोन ये है। उसके बाद में दोस्तों 756, तो ये स्टॉक भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं। नीचे में दोस्तों फाइव हंड्रेड रुपीज़ के नीचे क्लोज नहीं होना चाहिए। बाकी दोस्तों मिलेंगे अगले वीडियो में, टेक केयर, बाय, आपका दिन शुभ रहे, धन्यवाद। और हाँ, कोर्स की जो लिंक है मैंने नीचे प्रोवाइड कर दी है, साथ ही में दोस्तों जो telegram चैनल है उसका भी लिंक मैंने प्रोवाइड कर दिया है। अगेन कहूँगा दोस्तों मैं SEBI registered एक्सपर्ट नहीं हूँ, किसी भी स्टॉक में आप ट्रेडिंग इन्वेस्टमेंट करते हैं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह अवश्य लीजिएगा। Take care, bye.